ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे Vastu Gyan Ganga यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, श्रावण मास में घर में चींटियों का आना शुभ होता है या अशुभ, इसी की जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से प्राप्त होगी। चींटियों का घर में से निकलने को हर कोई आम समझता है, इसी वजह से लोग इसे साधारण बात समझकर नज़रअंदाज करते हैं। लेकिन शायद आप नहीं जानते, यह चींटियाँ शुभ और अशुभ कामों का संकेत देती हैं। ज्योतिष शास्त्र में बताया गया है कि सावन मास में चींटियों का घर से निकलना आर्थिक स्थिति के साथ भविष्य में होने वाले नुकसान के बारे में भी संकेत देती हैं। दोस्तों, ऐसा कहा जाता है कि काली चींटियां जिस घर में समूह वृद्धि में घूमती हैं, उस घर में सुख और ऐश्वर्य की वृद्धि होती है। बता दें कि लाल चींटियों का घर से निकलना अशुभ माना जाता है। दोस्तों, श्रावण मास का महीना भगवान शिव का प्रिय महीना है। इसमें हम भगवान शिव की पूजा करते हैं। अगर आप भगवान शिव की पूजा करते हैं तो भगवान शिव भी आपको संकेत देते हैं। घर में अगर लाल चींटियाँ निकलती हैं तो यह शुभ नहीं माना जाता। शगुन शास्त्र के मुताबिक चावलों के भरे बर्तन से अगर चींटियाँ निकलती हैं तो यह शुभ होता है। इसका मतलब होता है कि धन वृद्धि के योग आपके जीवन में शुरू हो चुके हैं। आपकी आर्थिक स्थिति अब सुधरने वाली है। अगर आपके घर में सोने की चीज़ों की जगह पर काली चींटियाँ निकलती हैं तो यह बहुत ही शुभ होता है। ऐसा माना जाता है कि आपके जीवन में वृद्धि होगी, साथ ही आप तरक्की की तरफ बढ़ोगे। अगर आपके घर की छत से चींटियाँ निकलती हैं तो धन संपत्ति और भौतिक चीज़ों से बहुत जल्दी ही आपको फायदा होने वाला है। लाल चींटियों को घर में आना अशुभ माना जाता है। शास्त्रों की माने तो भविष्य में होने वाली उलझन, वाद विवाद या धन की अव्यय को होने के संकेत होते हैं। घर से लाल चींटियों के बाहर निकलने के लिए आप आटे में शक्कर मिलाकर यह उनके सामने डाल सकते हैं। अगर मुंह में अंडा दबाकर लाल चींटियां घर से निकलती हैं तो यह शुभ माना जाता है। घर में सुख, शांति, समृद्धि के लिए सकारात्मक संकेत कम संख्या में काली चींटी देती हैं। अगर घर में काली चींटियां ज़्यादा संख्या में हों तो यह अशुभ माना जाता है और इसे बाहर निकालना चाहिए। साथ ही शनिदेव और लक्ष्मी के मंत्रों का जाप करना चाहिए। दोस्तों, घर में चींटियां उत्तर दिशा से आती हैं तो यह शुभ होने के संकेत होते हैं। दक्षिण दिशा से अगर चींटियां निकलें तो यह लाभप्रद होता है। चींटियां घर में पूर्व दिशा से आती हैं तो नकारात्मक सूचना आने के संकेत बढ़ जाते हैं। चींटियां अगर पश्चिम दिशा से निकलें और बाहर जाती हैं तो यह बहुत ही शुभ माना जाता है। चींटियों के अलावा दूसरे शगुन भी हैं। अगर घर में दीमक या मधुमक्खी का छत्ता होता है, वहाँ पर गृह स्वामी को असहनीय पीड़ा हो सकती है। इसकी जानकारी आपको नेक्स्ट वीडियो में होगी। दोस्तों, श्रावण मास का महीना भगवान शिव का प्रिय महीना है और जब तक श्रावण महीना चले तब तक आप प्रतिदिन नियमित रूप से भगवान शिव की आराधना करते रहें। भगवान शिव से अपनी इच्छा बोलें, माता पार्वती से अपनी इच्छा बोलें, इससे आपके सभी कार्य सिद्ध होंगे। साथ ही रक्षाबंधन कब का है यह वीडियो मैं डाल चुका हूँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप रक्षाबंधन की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट जानकारी के लिए नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ओम नमः।